दिल्ली की पांच ऐसी भूतिया जगह जिसके बारे में नहीं जानते होंगे आप। दिल्ली भारत की राजधानी है जिसके पास बताने के लिए कई सारी कहानियां हैं। यहाँ पर सबसे अच्छी रोडें हैं, तरह तरह के स्वादिष्ट व्यंजन हैं, लोगों के लिए अच्छी जॉब्स हैं और कुछ रोंगटे खड़े कर देने वाली डरावनी जगह भी हैं। जी हाँ, आप ये बात सुनकर चौंक गए होंगे, लेकिन इस बात में कोई शक नहीं है कि दिल्ली भारत का अति प्राचीन नगर है। यमुना नदी के किनारे स्थित नगर है। गौरवशाली पौराणिक इतिहास भी है। दिल्ली शहर पर पहले मुगलों का वास रहा, उसके बाद विदेशी सरकार का। दिल्ली में रहने वाले लोग भले ही इसकी खूबसूरती और चकाचौंध में खो गए हों, लेकिन वह इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि यहाँ पर कुछ ऐसी जगह हैं जो भूतिया हैं और वहाँ के बारे में लोग अपनी दिल दहलाने वाली अनुभवों का खुलासा भी करते हैं। आइए जानते हैं वह डरावनी जगह कौन कौन सी हैं। दिल्ली कैंट। यह दिल्ली का बहुत ही हरा भरा और सुंदर इलाका है। यहाँ के कई लोगों ने बताया है कि इस जगह पर उन्होंने एक सफ़ेद रंग के लिबास में लड़की देखी है जो लोगों से लिफ्ट मांगती रहती है। जब वे उसे लिफ्ट देते हैं तो वह अपने आप ही गायब हो जाती है। संजय वन। दिल्ली का यह जंगल भी भूतों से नहीं बच पाया है। इस जंगल में पुराने बरगद के पेड़ हैं, इसलिए यहाँ पर आने वाले कई शिकारी बताते हैं कि उन्होंने सफ़ेद रंग के कपड़ों में किसी को बरगद के पेड़ के पीछे छुपते हुए देखा है। लोथियन सेमेट्री। यह ईसाइयों का कब्रिस्तान है जहाँ पर कई तरह के भूतों की कहानियाँ प्रचलित हैं, जैसे सिर कटे हुए भूत। बताया जाता है कि यह भूत अपने ज़माने में एक जवान सिपाही था जिसकी प्रेमिका ने इसको ठुकरा दिया था, जिस वजह से इसने अपना सिर काट लिया था। अब यह भूत अमावस्या की रात में यहाँ टहलता है। खूनी दरवाज़ा। इसका नाम ही बता रहा है कि जगह कितनी डरावनी होगी। खूनी दरवाजे का यह नाम तब पड़ा जब यहाँ मुगल सुल्तान के तीन शहजादे बहादुर शाह जाफर के बेटे मिर्जी मुगल और क्रिस सुल्तान और पोते अबू बकर को ब्रिटिश जनरल विलियम हॉडसन ने नंगा कर गोली मार हत्या कर दी थी। तो यदि आप विदेशी हैं तो इन तीनों की आत्माओं से बच के रहिए, क्योंकि ये अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए अधिक ज़्यादा उत्सुक रहते हैं। जमाली कमाली मस्जिद। जमाली कमाली कोई दो भूतों का नाम नहीं है, दो महान सूफी संतों के नाम हैं जिन्हें इस मस्जिद में दफनाया गया था। लोग कहते हैं कि रात के समय इस वीरान जगह पर कुछ जिन आते हैं जो लोगों के गाल पर थप्पड़ मारते हैं, फिर हवा इनके पीछे पड़ जाती है।